गामनवाद का विरूद यह विशलेशन किया जा चुका है कि डॉक्टर आमबेटकर वर्णवाद के विरूदी थे क्योंकि उसने भात ये समाज में नाती भेद तथा चुआ चूट जैसी बुराईयों को जन्म दिया उनके अनुसार स्वतव वर्णवाद किसी अन्यवाद की अभिवेक्ती है जो हिंदू धर्म गरंतों में मूलतर सन्नेहित है यह वाद ब्रामनवाद है इसलिए डॉक्टर सहाब ने न केवल वर्णवाद का बलकि ब्रामनवाद का प्रतिरोध भी किया वर्णवाद तथा ब्रामनवाद एक दूसरे पर आश्रित तथा एक दूसरे के पोशक है दौनों का मूलाधार असमानता है जिसके प्रती ही उनका विद्रोध था डॉक्टर सहाब की दृष्टी से ब्रामनवाद क्या है यह समझ लेना आवर्शक है ब्रामनवाद से मेरा तात्पर ब्रामनवाद की उसतक्ति विषेशा अधिकारों तथा हितों से नहीं हैं जो उन्हें एक समझादाय के रूप में मिले हुए हैं मैं इस अर्थ में इस सब्द का प्रयोग नहीं कर रहा हूँ ब्राम्मरवाद से मेरा मतलब स्वतंतरता, सम्ता तता भात्रभाव के निशेद से है इस अर्थ में वह सभी वरगों में विद्मान है केबल ब्राम्मरों तक ही वह सीमित नहीं है हाला कि वे ही इसके जन्मदाता रहे हैं ब्राम्मरवाद का प्रभाव केबल सामाजिक अधिकारों जैसे अंतरजाती खानपान तथा अंतरजाती विवातक ही सीमित नहीं है ब्राम्मरवाद नागरिक अधिकारों का भी निशेव करता है यहाँ ब्राम्मरवाद इतना व्यापक है कि वह आर्थिक अफसरों के छेत्र को भी प्रभावित करता है इस पश्टतर डॉक्टर अंबेटकर की दिश्टी से ब्राम्मरवाद असमानता का दूसरा नाम है वहीं जाती भेद, छुर छूत तथा उच नीच का पोशक है इसी आधार को लेकर डॉक्टर सहाब ने अचूत स्रमिकों से पूछा कि वे अपनी आर्थिक इस्तिती के अफसरों की स्वन हिंदू स्रमिकों से तुलना करें उन्हें बड़ा अंतर मिलेगा ऐसे बहुत से विभाग हैं जहां अचूतों की निफ्ती केवल इसलिए नहीं होती कि वे अचूत हैं अचूतों को मीलों के बुनाई विभाग में नहीं लगाते क्योंकि मूँ से धागा काटना पड़ता है जिसे छूकर स्वने हिंदू स्रमिक अपवित्र हो जाएंगे रेलवे में उन्हें कुली की जगें नहीं लगाया जाता क्यूंकि कुली उसे स्टेशन मास्टर घरेलू कामकाज करवाते थे इस प्रकार के आज भी उधारन हैं जहां अचूतों या दलितों को नौकरी पर इसलिए नहीं लिया जाता कि वे अचूत हैं अतार डॉक्टर अंबेटकर ने अपने आलोचकों से कहा था कि जब तक वे ब्राम्मणवादी प्रवत्ती के विरुद्ध संगर्ष नहीं करेंगे तब तक वे स्रमेकों को संगटित नहीं कर सकते आर्थिक अफसरों के छेतर में असमानता के रहते हुए संगठन का सिध्धान्स फलिबूत नहीं हो सकता अन्य सब्दों में डॉक्टर अंबेटकर ने स्रमेकों को यह सला दी ताकि ब्राम्मन लोग यह न समझ बैठें कि वह ब्राम्मनों के विरोधी थे उन्होंने कहा कि यह मानना कि सभी ब्राम्मन अच्छूत के सत्रू है बिल्कुल गलत है वह तो उन्हीं लोगों से घ्रणा करते हैं जिनमें ब्राम्मनवाद की भावना उच नीच भेद भाव है क्यूंकि ऐसी ही बातें सामाजिक अन्याय तथा असमानता को बढ़ावा देती है अतायव उनकी द्रिष्टी में एक गैर ब्राम्मन यदि उसमें उच नीच की भावना है तो उतना ही घ्रणत है जितना की कोई ब्राम्मन जिसके वहवार में भी उच नीच की कोई भावना है इस प्रकार डॉक्टर अंबेटकर की द्रिष्टी में ब्रामण तथा गैर ब्रामण का भेद नहीं था बलकि जिसम ब्रामणवाद की भावना तथा वेवार है वही समाज का सत्रू है भले ही वह कोई दलित क्यों नहूँ एक और डॉक्टर साहब ने कहा की ब्रामणवाद समाजवाद तथा जनटंदर का घोष सत्रू है क्योंकि उच नीच की भावना जहां हो वह समाजवादी समाज की स्थापना करना असंबव है ब्राम्मनवाद ना केवल सामाजिक अधिकारों का निशेद करता है बलकि समान आथिक अफसरों का भी निशेद करता है इसलिए ब्राम्मनवाद सामाजिक आथिक तथा राजनितिक दृष्टी से अवांचिनिय विचाधारा है इन आधारों के अत्रिक्त दो अन्य ठोस कारण है जिनकी वज़े से डॉक्टर साहाब ने ब्रामनवाद का विरोध किया ये दो कारण है कि ब्रामनवाद ने सुद्र तथा इस्त्री जाती के प्रती जो अन्याय किया है वह कहीं भी इतिहास में नहीं मिलता ब्राम्मनवाद ने इन दोनों ही वर्गों को क्यों इतना दबाया और उन्हीं को क्यों मानवी अधिकारों से वंचित रखा या एक विचारनिय फ्रश्न है लगपक सभी हिंदू धर्म गंथों में सूद्र वर्ग की हिंता पर अत्रदिक बल दिया गया है सूद्र को तो सदेत तारना का पात्र माना गया सूद्र कथा इस्तिरी को पशू की पंक्ती में बिठाना या ब्राम्मनवाद की ही करामात है यग में विबिन्न पशू का बलिदान होता था मुरत पती की चिता पर जीवित इस्तिरी को जलाय जाता था और हिंदू समाज में सूद्र की निरंतर शोशन की इस्तिती का अनुमोधन या ब्राम्मन वाधी करता रहा हिंदू समाज में यदि इस्तिती को घर की चाथ दिवारों में बंदी बनाए रखा तो सूद्र को उच्छ तीन वर्णों की सेवा में अर्पिक कर दिया ब्रामन धर्म के नाम पर उनको अपवित्र, नीच, आदी माना गया। क्यों? क्या वे मानव प्राणी नहीं थे? आखिर इन्हीं दो वर्गों को ब्रामन वाद ने क्यों इतना दबाया? डॉक्टर सहाब ने यह महत्वपून प्रस्न उठाया। मनु विधान के अनुसार इस उसे अपने पुत्रों के अधीन रहना चाहिए। इस्तरियां सौभाव से ही दुरगुनी होती है। मनु के विधान में इस्तरी को निम्नतम इस्थान प्रदान किया गया। पुरुष्टी तुलना में इस्तरी को कोई अधिकार ही नहीं मिले। उसे पुरुष्ट पर जित को ग्रहन कर रहे थे जिसके कारण वर्णवाद तथा ब्रामणवाद की नीव ही हिली जा रही थी चूकि मनुसमीती की रशना भगवान वद्ध के बाद हुई इसलिए इन दौनों वर्णों को नाकाम करने के लिए उन पर अनेक पाबंदियां तफ़ा अयोगताय थोप दी ग रखे गए जैसे ग्यानारजन, हतियार तथा व्यापाल धन सुद्रों को पढ़ने का आधिकार नहीं था और ना ही वे कोई धन संपत्ती इखटा कर सकते थे शास्राधी तक तो उनकी कोई पहुंच नहीं थी उन्हें उन सभी साधुनों से वंचित रखा गया जिनके द्व तथा सुद्रों पर जिती आयोगिताएं ला दी गए उतनी उनके पूर्व हिंदू धर्मगरंतों में नहीं थी, हाला कि ये योगिताएं एकदम नहीं नहीं थी, डॉक्टर अंबेटकर ने कहा कि ये सब ब्राह्मनों तथा ब्राह्मनवाद की विचाधाराओं का प्रतिन बनाया, डॉक्टर अंबेटकर ने एक ही पंक्ती में आने वाले ब्राह्मन धर्म, ब्राह्मनवाद, जातिवाद, चुआ चूत, उच नीच, आदी का घोर विरोध किया और कहा, जिस धर्म में एक वर्ग विध्यायन करे, दूसरा शस्त धारन करे, तीसरा व्यापार करे, और चौता सिर्फ सिवा करे, ऐसा कहा गया है, वह धर्म मुझे स्विकार नहीं है, जो एक को योग बनाये रखने के लिए, दूसरे को अयोग बनाये रखता है, वह धर्म नहीं है, बल्कि लोगों को बौध्य गुलामी में रखने का सर्यंत्र है, जो धर्म एक के हाथ में शस्त्र देकर दूसरे को निशस्त्र करता है वह धर्म नहीं है बल्कि एक के द्वारा दूसरे को पराधीनता में रखने की चाला की है जो धर्म कुछ लोगों को धन संपक्ति रखने का अधिकार देता है और शेश लोगों को जीवन निर्वा के लिए अन्यों पर आश्चित रहने के लिए कहता है वह धर्म नहीं, बलकि स्वात्व पर्यानता है. हिंदू धर्म का चात्र वर्न ऐसा है. डॉक्तर अंबेटकर के अनुसार यही ब्राहमनवाद का असली रूप है जो असमानता तता परिधानता के विचारों का पोशन करता है अता ब्रामर धर्म में अच्छूतों की उन्नती करापी नहीं हो सकती दॉक्टर साहब की दृष्टी से व्यक्ति को आत्मोंनिती के लिए अन्य बातों के अत्रिक्त तीन बातों की अति आवर्शक जिसमें सहानभूती, संता तता स्वतंतता के मूल्य कूट कूट कर भरे पड़े हैं उन्होंने यह इसपश्ट गोशना की जिस भ्रामर धर्म में मनश्य को मनश्यता से वैवार करना मना है वह धर्म नहीं है उद्धंडता का प्रदशन है जिस धर्म में मानवता की मानवता को पहचानना अधर्म माना जाता है वह धर्म नहीं बलकि एक रोग है जिस धर्म में पसु को छूत और मनश्य को अचूत समझा जाता है वह धर्म नहीं है एक पागलपन है जो धर्म एक ही वर्ग से यह कहे कि वह विद्यायन ना करे धन संग्रय ना करे और शस्त धारन ना करे वह धर्म नहीं मानव जाती के साथ खिलवार है वह धर्म जो अशिक्षितों से यह कहे अशिक्षित रहो नेधन से कहे नेधन रहो वह धर्म नहीं वर्नम सजा है इस प्रिकार जिस ब्रामणवाद, ब्रामणधर्म या वर्नाशम धर्म में इस इस्त्री और सुद्रों दौनों को दासी तफा दास माना गया, दौनों ही विद्या पढ़ने, वेजसास्त्र सुनने और धार में कर्मकांड करने का आधिकार नहीं दिया गया, उसका प्रतिरोध डॉक्टर अंबेट कर जैसे मनश द्वारा न होता, कल्पना नहीं की जा स इन दो वर्गों की उन्निती के पद पर लाने के लिए जीवन भर संगर्स किया, ब्रामणवादी विचाधाराओं का तो उन्हें विरोध करना ही था, क्योंकि उनका जीवन दर्शन, मूलत, असमानता, अन्याय तथा शोशन के प्रती एक विद्रो है, जो आज भी उतना ही सजीव है जितना पहले था, समविधान के मुखि निर्माता के रूप में डॉक्टर अंबेटकर ने उन मानवी अधिकारों को दलितों तथा सूद्रों के लिए सुलब बनाया, जिनका उनके लिए बामरवाद ने निशेद कर रखा था, उन नागरिक अधिकारों को स्वेक प्रति हो रहे अन्याय के विरुद हिंदू कोटबिल द्वारा मौलिक सुधार लाना चाहते थे, अपनी हट धर्मिता के कारण यद्पी स्वन हिंदूों ने उनके मंत्री काल में उसे पास नहीं होने दिया, परंतु बाद में उस बिल की मुख्य धाराय किसी ना किसी रू जीविका, स्वतंत्र व्यक्तित्व तथा सामाजिक बंदुता जैसे विचारों के समर्तक एवं पोशक थे, ये ही मूल्य उनके समाजदर्शन के मौलिक तत्व हैं, जो सिद्धान्त कह, नकारात्मक द्रिष्टी से ब्राम्मर धर्म, ब्राम्मर वाद, जाती वाद, अच्छूत, उच नीच, अन्याय तथा सोशन के कत्तर विरोधी हैं